बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को Abdul Qadir का सलाम। ये व्लॉग शुरू करने से पहले रात के इस पहर भी कुछ अहम एक्टिविटीज़ हो रही हैं। PTI की कानूनी टीम भी भागदौड़ कर रही है, इलेक्शन कमीशन में भी इजलास जारी है, सुबह सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाए जाने का इम्कान है, बहुत सारी हैपनिंग्स हो रही हैं। लेकिन टॉप स्टोरीज़ क्या हैं जो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर चल रही हैं, वो जल्दी से बता के फिर इन सब खबरों की एक एक करके डिटेल बता दूँ। अभी इस वक्त sher afzal marwat की जो गिरफ्तारी है वो सोशल मीडिया के ऊपर हॉट डिबेट बनी हुई है कि उन्हें मालूम भी था कि गिरफ़्तारी हो सकती है, इसके बावजूद वो गए और गिरफ़्तार हो गए। अब रात 12 बजे तक की डेडलाइन दी गई है, किसकी तरफ से दी गई है, क्या डेडलाइन है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। प्लस अब कन्वेंशंस का क्या होगा जो उन्होंने करने थे, जो 15 दिन का उन्होंने चैलेंज लिया था कि मुझे सिर्फ 15 दिन दे दें मैं Punjab को उठा दूंगा, और उनसे ये क्वेश्चन हुआ था कि Punjab को उठाए जाने से पहले अगर आपको उठा लिया गया तो क्या होगा। तो अब कन्वेंशंस के हवाले से अब से कुछ देर पहले PTI ने एक ऐलान कर दिया, एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, मैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कवर करके ही सीधा यहाँ पर आ रहा हूँ, और ये ऐलान कर दिया गया है कि कन्वेंशन जो हैं वो जारी रहेंगे। उनको लीड कौन करेगा कुछ ही देर में आपके सामने रखता हूं। फिर आज की टॉप स्टोरी एक और भी है कि मुल्क भर में इंतखाबी अमल जो है वो रुक गया है और इसका सारा मलबा आ रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर कि क्यों इनके लॉयर्स की टीम गई लाहौर हाई कोर्ट में और वहाँ से स्टे मिल गया, और उसका जिस तरह से जवाज़ घड़ा जा रहा है और सारे के सारे आ रहे हैं PTI के ऊपर मलबा डालने के। देखें PTI की वजह से रुक गई इलेक्शन, जैसे PTI के पास तो बहुत सुपर पावर है ना अदालतों से हर किस्म के फ़ैसले लेने की, मतलब इन हालात में क्या ये सोचा भी जा सकता है कि PTI अपनी मर्ज़ी का मनपसंद का फ़ैसला ले ले और कोई रिटेलिएशन ही ना हो या कोई आ, उसको आ, काउंटर ना कर सके। अभी तो जितने भी फैसले पीटी पहले तो PTI अपने हक में फ़ैसला नहीं ले पा रही, और अगर आ भी जाता है तो उसको रिवर्स किस तरह से किया जाता है तेज़ी से, उसकी रिसेंट एग्जांपल तो आपने कल ही देख ली। तो क्या PTI इतनी ताकतवर है इस सारे निज़ाम में कि वो चाहे तो इलेक्शन रुकवा ले, चाहे तो इलेक्शन करा ले? ऐसा नहीं है, ये खाली सिर्फ़ और सिर्फ एक प्रोपेगेंडा है जिसका जो फ़ायदा बहुत सारे और लोग उठा सकते हैं, लेकिन मोरद इल्ज़ाम PTI को ठहराया जाएगा। इसकी भी डिटेल कुछ ही देर में आपको बताते हैं। और प्लस Imran Khan अब आलमी अदालत का दरवाज़ा खटखटाने का फ़ैसला कर चुके हैं, उनके बेटों को कोई डायरेक्शन चली गई है, आज उसका भी ऐलान किया गया। फिर Cipher Case, तोशाखाना केस और इलेक्शन कमीशन में भी आज आ, केस की समाअत हुई। सारी डिटेल्स आपको बतानी है, लेकिन पहले थोड़ी सी बात sher afzal marwat के हवाले से, उनकी ड्रामाई गिरफ्तारी के हवाले से आपने सारा सोशल मीडिया के ऊपर देख लिया, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, लेकिन एक रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करनी है, लाजमी करनी है, और हो सकता है आप लोग इख्तलाफ करें या थोड़ा जज्बाती अंदाज़ अपनाएं या जज्बात का इजहार करें, आपका पूरा हक है, आप इख्तलाफ भी कर सकते हैं, लेकिन खुदारा इस मामले में पंजाबी या पश्तून का जो एक सीन मैं इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर देख रहा हूँ, खुदारा इसमें मत पड़े। ये पॉजिटिव साइन नहीं है, ये आपस की डिवीज़न को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर देगा या आपस में ही डिवाइड करता रहेगा। ऐसे वक्त में उनकी गिरफ़्तारी को लेकर के जनाब खैबर पख्तूनख्वा में थे तो गिरफ़्तार नहीं हो सके और वहाँ पे आ, लेकिन Punjab में आए तो गिरफ़्तार हो गए, तो यहाँ के लोगों को के हवाले से ये मत कीजिएगा। अगर कहीं पे हो भी रहा है तो इसको रोकिएगा, यूनिटी का मुजाहरा कीजिए। वैसे मैं ये सोच रहा था कि अगर ज़मानतें मिलने से बंदा महफूज हो जाता है तो फिर ये गिरफ़्तारी क्यों हुई? मतलब उन उन उन्होंने तो हर किस्म की ज़मानत ले ली थी, ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी उनके पास थी, सात केसेस में ज़मानत थी, बट स्टिल अगर एम पी ओ के तहत गिरफ़्तार होना है, एम पी ओ ऑर्डर के तहत, तो फिर ज़मानतों का तो कोई फ़ायदा ना हुआ ना। फिर तो जिसने गिरफ़्तार करना है उसने कर ही लेना है, बेशक आप ज़मानत लें या ना लें। और जिस अंदाज से गिरफ़्तारी हुई, जिस माहौल में हुई, वो वो भी बड़ा अजीब व गरीब सा था। लेकिन इस सारी सूरत हाल में एक चीज़ वाज़ेह है कि कन्वेंशन जो है वो हर हाल में जारी रहेंगे। अब से थोड़ी देर पहले PTI के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें और भी बहुत सारे ऐलानात उन्होंने किए, मैं आगे चल के वो भी बताऊंगा। लेकिन इस हवाले से ख़ास तौर पर पर्टिकुलर Punjab में होने वाले कन्वेंशंस के हवाले से उन्होंने कहा कि ये कन्वेंशंस हर हाल में होंगे और अब हम इनको लीड करेंगे और मैं ख़ुद इन कन्वेंशंस में जाऊंगा, इन कन्वेंशंस का इनकाद करूंगा और हमारी कानूनी टीम साथ होगी। That means के barrister Gohar as PTI chairman अब इन कन्वेंशंस को लीड करने का इरादा रखते हैं। दूसरी बात यह कि एक मैंने ट्वीट देखा, PTI की कानूनी टीम में एक खातून है, मिशाल उनका नाम है, उन्होंने ट्वीट किया कि शेर अफजल की रिहाई के लिए रात बारह बजे तक की डेडलाइन दे दी गई है। अब मुझे नहीं पता कि ये डेडलाइन वर्क करेगी नहीं करेगी, क्योंकि जिस किस्म का माहौल है गिरफ़्तारी के बाद और जो भी सारा एक सिलसिला रहता है, तो इसमें डेडलाइन का क्या किरदार रहेगा मुझे मालूम नहीं है। लेकिन आ, लोगों में तशवीश बहुत सारी है, वकला को भी शायद इस बात का गुस्सा है कि हाई कोर्ट की प्रेमिसेस के बिल्कुल बाहर से उनको जिस तरह से गिरफ़्तार किया गया और वो मेहमान भी थे वकला के, कन्वेंशन के लिए आए, तो इसमें वकला ज़रूर कुछ ना कुछ करेंगे, बैठेंगे तो नहीं खामोश होके, लेकिन ये डेडलाइन वर्क करेगी नहीं करेगी इसका मुझे पता नहीं है। लेकिन साथ में ये भी ऐलान कर दिया गया है कि थ्री एम पी ओ का जो ऑर्डर है जिसके तहत उनकी गिरफ़्तारी हुई, उस ऑर्डर को चैलेंज किया जा रहा है। रबिया बाजवा का आपने नाम सुना है, खातून वकील हैं, उन्होंने ऐलान किया कि वो इसको आला अदलिया में भी चैलेंज करने जा रहे हैं। अब आ जाएँ लाहौर हाई कोर्ट के उस हुक्म के तरफ जिसके बाइस इलेक्शन का अमल या इलेक्शन का प्रोसेस जो है वो रुक गया। रात इस टाइम जब मैंने व्लॉग किया तो आपको बताया था कि लाहौर हाई कोर्ट में फ़ैसला महफूज हुआ है और शायद कल सुना दिया जाए, लेकिन वो फ़ैसला व्लॉग करने के बाद रात के अनाउंस कर दिया गया और फ़ैसला था कि इलेक्शन कमीशन ने जो नोटिफिकेशन निकाला था कि रिटर्निंग अफसरान जो है वो डिप्टी कमिश्नर्स या इसी निगरान हुकूमत के मातहत लोगों को बनाया जाएगा, उसको चैलेंज किया गया था।
अब उसको अदालत ने जो है वो एक्सेप्ट किया PTI की दरख्वास्त को और इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया। अब उसके बाद से मैं एक ख़ास किस्म की कैंपेन देख रहा हूँ, हर तरफ से टारगेट हो रही है PTI के। देखें जी, PTI ने इलेक्शन रुकवा दिए, PTI की वजह से ये हो गया। अब इलेक्शन कमीशन ने भी सुबह सुबह जल्दी से प्रेस रिलीज जारी कर दी और कहा कि जनाब हमने सारे जो आर ओ थे उनका तरबियती अमल जो है वो रोक दिया है लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले के मुताबिक। अच्छी बात है लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले के ऊपर अमल दरामद करना, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले पर इतनी जल्दी अमल कि आपने वो तरबियती वर्कशॉप्स रोक दी, आपने प्रेस रिलीज़ निकाल दी, पूरा इलेक्शन प्रोसेस एक तरह से रुक रुक गया। और जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा था कि इलेक्शन कराए जाएँ, उस वक्त इलेक्शन नहीं हो रहे थे, तो हाई कोर्ट के हुक्म पर एकदम से सिस्टम हरकत में आ गया, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर कोई हिलजुल नहीं थी। तो बहुत सारे, और फिर जिस तरह के बयानात शहबाज शरीफ साहब के बयान आ गए, पीपल्स पार्टी की तरफ से आ गए, और सब कह रहे हैं कि PTI ने इलेक्शन, भाई PTI इस निज़ाम में इतनी ताकतवर है कि PTI के कहने से इलेक्शन, वो अगर इस वक्त पूरे सियासी माहौल में या सारी सियासी जमातों में कोई एक जमात है जो कह रही है कि इलेक्शन होने चाहिए तो that is PTI. और अगर कोई कहता है कि नहीं इलेक्शन होने चाहिए तो वो वो है जो इलेक्शन की ताखीर के बेनिफिशरी हैं, बाकी सारी जमातें। तो अब जब उनको लगा कि एक लम्हे के लिए शायद मौका बन रहा है इलेक्शन के इल्तवा का, तो उन्होंने कहा देखिए हम तो चाहते हैं इलेक्शन होना, बस PTI नहीं चाहती और इसकी वजह से इलेक्शन मुलतवी होंगे। तो थोड़ी देर पहले जो जिन्होंने चैलेंज किया था ये सारा मामला, PTI के लॉयर अबूज़र सलमान नियाज़ी, वो ये कहते हैं कि मैंने ये चैलेंज जो किया वो Imran Khan साहब की हिदायत पे किया या पार्टी की डायरेक्शन पे किया। और वो उनका ये पॉइंट ऑफ व्यू है कि अगर इलेक्शन जो है वो उन आर ओज़ की निगरानी में कराना है जो कि डिप्टी कमिश्नर हैं, जो कि डायरेक्ट निगरान हुकूमत के मातहत हैं, और यही डिप्टी कमिश्नर हैं जो एम पी ओ के ऑर्डर्स जारी कर रहे हैं, बार बार वो ऑर्डर्स जारी कर रहे हैं जो कि इलीगल हैं, जो कि PTI के ख़िलाफ़ हैं। उनकी रीसेंट एग्जांपल अभी sher afzal marwat M P O के तहत गिरफ़्तार हुए और जिन्होंने वो ऑर्डर निकाला वो डिप्टी कमिश्नर हैं, और वही आर ओज़ अगर हों तो वो कैसा इलेक्शन हो। फिर खदीजा शाह को एम पी ओ ऑर्डर के तहत गिरफ़्तार किया गया। इस्लामाबाद में कितने एम पी ओ ऑर्डर आए, कितने लोग एम पी ओ ऑर्डर के तहत गिरफ़्तार हुए Punjab भर में और इस्लामाबाद में। अगर वो ऑर्डर्स जारी करने वाले ही इलेक्शन की निगरानी करेंगे या इलेक्शन में आर ओज़ बनेंगे जिन्होंने रिज़ल्ट जारी करना है, तो फिर क्या इलेक्शन शफाफ होगा। तो इसलिए वो कहते हैं कि हमने Imran Khan साहब की हिदायत के ऊपर यह सारा काम किया और हमने इसको चैलेंज किया। अब अभी थोड़ी देर पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है PTI के चेयरमैन ने, बैरिस्टर गौहर ने, वो ये कहते हैं कि ये कोई इतना कॉम्प्लिकेटेड मामला नहीं है कि इसको जवाज़ बना के आप पूरे का पूरा इलेक्शन रोक दें, ये बहुत जल्दी डिस्पोज ऑफ हो सकता है। और मेरी इतला के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत संजीदगी से गौर कर रही है कि वो जो स्टे एप्लीकेशन है उसको वापस ले लिया जाए या उसको विड्रॉ करवा लिया जाए। इस सिलसिले में लाहौर हाई कोर्ट से भी रुजू किया जा सकता है और मुशावरती अमल जारी है, किसी भी वक्त ऐसा फैसला एक्सपेक्टेड है। तो ये कोई बहुत ज़्यादा मामला लिंगर ऑन नहीं हो सकता। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाज़ाब्ता चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से अपील कर दी है कि वो इस मामले में इंटरवीन करें और अगर लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले को बुनियाद बनाते हुए इलेक्शन रोका जाए या इल्तवा का शिकार हो या होने के इम्कानात हों तो वो इंटरवीन करके अपना किरदार अदा करें और इसका फ़ैसला करें। बहरहाल जो भी होगा इससे इलेक्शन जो है वो नहीं रुकना चाहिए और किसी सूरत इस सारे मामले का ज़िम्मेदार PTI को नहीं ठहराया जा सकता, बिकॉज़ PTI का ये इकदाम इलेक्शन रुकवाने के लिए नहीं है, इलेक्शन की शफाफियत के लिए है। आगे बढ़ते हैं, थोड़ी सी बात करते हैं Imran Khan के हवाले से कुछ खबरों पर। Cipher Trial, उसका अल्लाह अल्लाह करके इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म दिया कि ओपन ट्रायल किया जाए, ये जो जेल में ट्रायल कर रहे हैं ये ठीक नहीं है, ओपन ट्रायल का हुक्म दिया। उस ओपन ट्रायल के नाम पर क्या क्या कुछ हुआ वो भी आपके सामने है। पहले तो मीडिया को इजाज़त नहीं मिल रही थी, बड़ी मुश्किल से इजाज़त मिली, तो बाद में ख़बरें ही ऐसी चल गई कि वो मीडिया को भी इतना महदूद कर दिया गया कि वो बता रहे कोई डब्बे शब्बे बना दिए जो Imran Khan से काफ़ी दूर मीडिया की एक्सेस कर दी गई। आज नई डेवलपमेंट ये हुई, बल्कि कल रात हुई थी, कि ये सारी कार्रवाई, ये सारा ट्रायल जो है इसको इन कैमरा करने के लिए एफआईए ने दरख्वास्त दे दी, जिसमें मीडिया भी ना हो, जिसमें लवाहिकीन भी ना हो, बिल्कुल इन कैमरा इसको ट्रायल को कर दिया जाए। तो उसकी आज उसी जज साहब ने जो इसका ट्रायल कर रहे हैं उन्होंने मंजूरी दे दी कि हाँ जी ठीक है जी, इन कैमरा कर दिया जाए। तो अगर इन कैमरा ही ट्रायल चलाना है तो फिर ओपन ट्रायल और जेल ट्रायल ये सारे फैसले किस लिए? तो अभी थोड़ी देर पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने आपको बताया बैरिस्टर गौहर ने की, उसमें उन्होंने ऐलान किया कि हम इस ट्रायल को चैलेंज करेंगे। यानी बार बार ट्रायल में कोई ना कोई ऐसी चीज़ें छोड़ रहे हैं या छोड़ी जा रही हैं जिसका मौका PTI को मिल जाता है कि वो इसको चैलेंज कर देगी। ये इन कैमरा ट्रायल जो है मेरा ख्याल है PTI इसको चैलेंज करेगी और इसका ऐलान उन्होंने कर दिया। अब Imran Khan साहब ने इस सारी सूरत हाल के दौरान आलमी जो इंसाफ के दरवाज़े हैं वो खटखटाने का फ़ैसला किया और अब ये ख़बरें सामने आ रही हैं कि वो आईसीजे यानी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में कोई आ, केस दायर करने वाले हैं और आज इसका ऐलान उनकी बहनों ने ख़ुद किया अडियाला जेल के बाहर और उन्होंने बताया कि बरतानिया में भी शायद वो कोई केस करने जा रहे हैं और उनके जो साहबजादे हैं सुलेमान और कासम, उनको कोई पैगाम भेजा गया है कि वो इस हवाले से केसेस की पैरवी करेंगे। जो भी होगा वो आपको अपडेट कर देंगे। एक कल की अपडेट ये थी कि Imran Khan साहब ने चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उनके ऊपर अदम एतमाद का इजहार किया था। बाज़ाब्ता बाकायदा एक तहरीरी दरख्वास्त दायर की गई थी, लेकिन फिर ये पता चला आज के दिन के रजिस्ट्रार हाई कोर्ट ने Imran Khan की उस दरख्वास्त को एंटरटेन नहीं किया और उसके ऊपर एतराज़ात लगा दिए कि ये दरख्वास्त काबिल समाअत शायद नहीं है या एतराज़ात है इसके ऊपर कि इसमें जो लैंग्वेज इस्तेमाल की गई है वो चीफ जस्टिस को शायद मुतनाज़ा बनाने के मुतरादिफ़ है या उनकी क्रेडिबिलिटी को मुतासर करने के मुतरादिफ है, समथिंग लाइक that. तो उन्होंने एतराज़ आयद करके दरख्वास्त साइड पर रख दी। अब ये पड़ी रहेगी, इसके ऊपर मेरा नहीं ख्याल कि दोबारा ना ना एतराज़ दूर होने हैं और ना शायद इसकी सुनवाई होगी। अगर हुई तो भी आपको अपडेट कर देंगे। दूसरी खबर तोशाखाना केस के हवाले से है कि कल रात तोशाखाना केस में जो नैब का केस है उसमें Imran Khan साहब की ज़मानत मनसूख कर दी गई थी, मुस्तरद कर दी गई थी और साथ ही उनकी गिरफ़्तारी डाल दी गई थी। तो आज की अपडेट ये है कि उनका जो दो रोज़ा जिस्मानी रिमांड है वो मंजूर कर लिया गया। अब जैसे जैसे सुप्रीम कोर्ट से Imran Khan को Cipher Case में उनकी ज़मानत फ़िक्स होने के दिन करीब आते जा रहे हैं या किसी भी टाइम उनकी ज़मानत हो सकती है Cipher Case में, उससे पहले किसी और केस में उनकी गिरफ़्तारी जो है वो डाल दी गई है। अब आ जाए इलेक्शन कमीशन की तरफ। आज इलेक्शन कमीशन में PTI के इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से केस की समाअत हुई। उसमें अकबर एस बाबर पहुँचे जो मुखालिफ हैं PTI के, और साथ में बैरिस्टर गौहर और अली ज़फ़र ये पहुँचे डिफेंड करने के लिए अपने केस को, अपने इंट्रा पार्टी इंतखाबात को। अकबर एस बाबर का ये मौक़िफ़ है कि पार्टी आइन के और इलेक्शन एक्ट के ख़िलाफ़ ये इंतखाबात हुए जो शफाफ नहीं थे, और उन्होंने इलेक्शन कमीशन से ये कहा है कि आप अपनी निगरानी में इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराइए, अपनी निगरानी में इन सबको बुला के फिर इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराएं। तो एक ऐसे माहौल में जब PTI की पूरी क़यादत ही रूपोश है, मुकदमात हैं, आईडी कार्ड मनसूख हो रहे हैं, छापे, गिरफ्तारियाँ, पता नहीं क्या क्या कुछ, तो ऐसे में इलेक्शन कमीशन कहेगा कि हाँ जी जिस जिसने इंतखाब लड़ना है इधर आए जनाब, और बाहर खड़ी होगी पुलिस, तो ऐसे हो सकता है। तो मेरा नहीं ख्याल कि इस इसकी तरफ PTI जाएगी। तो PTI के जो वकला हैं barrister Gohar itself as a chairman और बैरिस्टर अली ज़फ़र, उन्होंने बताया इलेक्शन कमीशन को कि जनाब हमने पार्टी आइन के मुताबिक इलेक्शन कराए हैं और पार्टी आइन की जो शिक नंबर पाँच है उसको अगर आप पढ़ लें तो आपको पता चलेगा कि हमारे इलेक्शन में कोई ख़राबी नहीं है। तो वहाँ पे एक मेंबर ने पूछा कि क्या ये इसी शिक के मुताबिक कराए गए, तो उन्होंने बोला बिल्कुल आप पढ़ के देखिए। तो उन्होंने कहा आप पढ़िए, तो उधर ही वो शिक पढ़ के बताएगी जिसको जो इलेक्शन कमीशन को रिपोर्ट करने वाले रिपोर्टर्स हैं वो बता रहे हैं कि बिल्कुल उसके अकॉर्डिंग हुए हैं। तो अब फिर समाअत जारी थी, जो अकबर एस बाबर हैं वो और बाकी जितने दरख्वास्त गुजार हैं उनके दलाइल मुकम्मल हो गए। PTI के दलाइल अभी जारी थे, तो इलेक्शन कमीशन के मेम्बरान ने कहा कि हमें एक और केस सुनना है, इसलिए इस केस की समाअत उन्होंने 18 दिसंबर तक मुलतवी कर दिया। मैंने आपको कल के व्लॉग में भी बताया था कि आज के दिन बल्ले का फ़ैसला नहीं होना, 18 दिसंबर तक जाएगा ये मामला और 18 दिसंबर तक इस केस की समाअत मुलतवी कर दी गई है। आखिर में जाते जाते ख़बर ये कि ऑनलाइन जो PTI का जलसा है या वर्चुअल जलसा जिसे कहा गया है उसके लिए तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं और PTI की क़यादत जो है वो बार बार मैसेजेस दे रहे हैं कि आपने इसमें पार्टिसिपेट ज़रूर करना है। तो 17 दिसंबर रात 9 बजे कौन कौन पार्टिसिपेट करेगा उसका ज़रा इजहार कमेंट सेक्शन में आपने करना है। और प्लस एक ख़बर जाते जाते ये भी है कि PTI के जो मफरूर लोग हैं अब उन्होंने ख़ुद को सरेंडर करना शुरू कर दिया। कुछ दिनों पहले हमने देखा था अमजद अली नियाज़ी ने ख़ुद को सरेंडर किया पुलिस के सामने, सरगोधा पुलिस के सामने, और आज उमर तनवीर भट्ट हैं, PTI के रावलपिंडी से एमपीए थे, उन्होंने भी आज एक तवील अरसे के बाद अदालत के रूबरू सरेंडर कर दिया और पुलिस को गिरफ़्तारी दे दी। बजाय इसके कि इससे पहले उनके नाम ईसीएल में डाले जाएँ, शनाख्ती कार्ड ब्लॉक हों, इश्तिहारी करार दिए जाएँ, जायदाद ज़ब्त हों, इतना कुछ हो, तो इससे बचने के लिए उन्होंने ख़ुद को सरेंडर कर दिया। सरेंडर इसीलिए किया जाता है कि कानून और इंसाफ के तकाज़े पूरे हो सकें और आइन और कानून के मुताबिक उन्हें इंसाफ किया जा सके या उन्हें ट्रीट किया जा सके। लेकिन अब उनके साथ होगा क्या ये मालूम नहीं है। बाकी जहाँ तक sher afzal marwat की गिरफ़्तारी का मामला है, मेरा ख्याल है ये इतना आसान नहीं होगा दोनों के लिए, उनकी रिहाई भी और उनकी गिरफ़्तारी भी जारी रखना। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड इशू है, इसको बड़े तरीके से डील करना होगा। अभी तक के लिए इतना ही। अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और अपने इस चैनल का आपने ज़रूर ख्याल रखना है, सब्सक्राइब का बटन दबा के। अभी तक के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।